दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको dabur triphala churna के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, यानी डिटेल्स में इसका रिव्यू करेंगे, इसके आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे, इसके रिजल्ट क्या है, इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं या नहीं, कौन-कौन इसका इस्तेमाल कर सकता है और कौन नहीं, इसका प्राइस क्या है, और भी बहुत सारी जानकारी आज इस वीडियो में दूंगा। तो इस कमाल की वीडियो को आप पूरा देखना, तभी आपको dabur triphala churna के बारे में हर एक बात की जानकारी प्राप्त होगी। मैं इस वीडियो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसके प्राइस से। दोस्तों, इसका प्राइस अट्ठावन रुपये है, यानी अट्ठावन रुपये, जो आपको 120 ग्राम के प्लास्टिक की पैकिंग में मिलता है, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और ये आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर से बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। लेकिन अगर आपको ये वहाँ अवेलेबल नहीं होता है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर ऑनलाइन खरीदने की लिंक दी हुई है, जिसके जरिए आप इसे घर बैठे-बैठे भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो कोई चिंता की बात नहीं है, आप इसे कहीं से भी ले सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के इस triphala churna के फायदों के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, triphala में ऐसे औषधीय गुण होते हैं जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र को मजबूत बनाने का काम करते हैं। जो लोग कब्ज यानी constipation की समस्या से काफी परेशान रहते हैं, उनका पेट अच्छे तरह से साफ नहीं होता या फिर उनको लंबे समय से कब्ज की समस्या है और ये कब्ज की समस्या रहने के कारण पूरा दिन शरीर में एक सुस्ती सी छाई रहती है, किसी काम में मन ही नहीं लगता, भूख भी नहीं लगती, एक बेचैनी सी रहती है। तो अगर वे लोग triphala churna का सेवन करते हैं तो उन्हें कब्ज की समस्या में काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलेगा और वे पहले से काफी स्वस्थ दिखेंगे। इसके अलावा triphala churna मूत्र संबंधी रोग विकार जैसे पेशाब का रुक रुक कर आना, पेशाब में जलन आदि समस्याओं में भी इसका काफी फायदा देखने को मिलता है। इसके अलावा triphala का सेवन करने से आंखों की रोशनी भी बढ़ती है, यानी जिन लोगों की रोशनी की कमी है या फिर वे रोशनी में सुधार करना चाहते हैं तो उसमें भी triphala का सेवन करना काफी फायदेमंद रहता है। इसके अलावा खून की कमी यानी अनीमिया या फिर त्वचा संबंधी रोग जैसे फोड़े फुंसी, खारिज खुजली या फिर अगर आपको बालों से संबंधित समस्याएं जैसे बालों का गिरना, टूटना या फिर उम्र से पहले बाल सफेद हो रहे हैं, तो इन सब समस्याओं में आपको triphala churna का काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलता है। दोस्तों, इसके अलावा ये खून को साफ करता है, शरीर से हानिकारक विषैले पदार्थों को निकाल बाहर करता है, जिससे आपका शरीर जो है वो काफी स्वस्थ रहता है और आपकी स्किन पर एक नेचुरल चमक सी भी बनी रहती है।
और इसके अलावा अगर आप बढ़ते वजन और मोटापे से परेशान हैं और आप जल्दी ही इससे निजात पाना चाहते हैं तो triphala आपके लिए एक कारगर औषधि साबित हो सकती है। आयुर्वेद के अनुसार triphala में ऐसे औषधि गुण होते हैं जो पाचन शक्ति बढ़ाने और हेल्दी वे में वजन घटाने में सहायक होते हैं। दोस्तों, यानी ओवरऑल बात करूं इस triphala churna की तो ये पाचन संबंधित समस्याएं, कब्ज, गैस, एसिडिटी, भूख न लगना, इन सब समस्याओं में फायदेमंद तो है ही। इसके अलावा आंखों के लिए, बालों के लिए और स्किन के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद औषधि है। यानी ये आपके ओवरऑल बॉडी को निरोगी और स्वस्थ रखने का काम करता है। तो देखा आपने इस triphala churna के कितने सारे फायदे हैं। दोस्तों, वैसे तो इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं, अगर बताने लगूं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो फिर चलिए अब बात करते हैं कि इसे आपको इस्तेमाल कैसे करना है। दोस्तों, आप इसकी एक चम्मच यानी लगभग पाँच ग्राम हल्के गुनगुने पानी के साथ दिन में दो बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं है तो आप इसको दिन में एक बार कुछ इस प्रकार भी ले सकते हैं। देखिए, डोज आप अपनी प्रॉब्लम के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। दोस्तों, इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन अगर बात करें बच्चों की तो बच्चों को देने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। और अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो वैसे तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से यानी ओवरडोज से आपको डायरिया यानी दस्त भी लग सकते हैं। तो इसीलिए इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन ना करें, जितना आपको बताया गया है उतनी ही मात्रा में आप इसका सेवन करें। इसके अलावा अगर बात करें सावधानियों की तो जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे भी इसका सेवन ना करें, या फिर अधिक जानकारी के लिए वे पहले डॉक्टर से उचित सलाह लें। दोस्तों, जाते जाते इतना जरूर कहना चाहूँगा आपसे कि अपने खाने पर विशेष ध्यान दीजिए, हेल्दी डाइट लीजिए, टाइम पे खाइए और टाइम पे सोइए, सुबह एक्सरसाइज करिए, जिससे आप इस dabur triphala churna के और भी कई गुना फायदे ले पाएंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.